हेलो फ्रेंग्स मैं अनामिका मेरे कीजिल में आप सभी का स्वागत है कि आते हैं बहुत ही चटपटी एश्ट्रीट फूट्स लेकर आएं इसे बनाना बहुत ही आशान है और इसका नाथ है जाल मोड़ी कभी हम मार्केट में मेला में या कहीं पीछ में जाते हैं तो यह जाल करते हैं को को जाल मोड़ी बनाने के लिए धाल अब देख सकते हैं बारिक बारिक हमने काट रखा है अब इसमें हम डालेंगे एक उबला हुआ आलो जिसे हमने छील के छोड़े छोड़े पीसे में काट लिया है इन साड़े इंड़ियंच को हम मिक्स कर लेंगे अभी से ही अपनी जाल मुड़ी देखने में सुन्दर लगने लगी ज़ब आप देख सकते हैं कितना बढ़ियां लग रहा है इतना प्याज टमाटर आलो मिर्च हमने मिक्स किया है तो अब हम इसमें मसाला मिक्स करेंगे तो इसमें हम आधा चम्मत जीरा पॉडर डालेंगे आधा चम्मत लाल मिर्च पॉडर डालेंगे आधा चम्मत चाट मसाला डालेंगे और हम इसमें श्वाज के नुशार नमक डालेंगे तो चाट मसाला हमने डाल लिया है उसमें सभी चीजे वाइलेंस हो जाती है नहीं तो आ पॉडर पॉडरे नमक डाल ये मशाला हमें इसमें डालेगे सर्शो का तेल यहां पे इंपोर्टेंट इंगिरेंच है जालमोडी के लिए एक चमच हम यहां पे शर्शो का तेल डाले हैं और उसे भी अच्छे से हम मिक्स करेंगे इसरे बहुत बटवाद आता है और चटपट तो यहां पे हमने एक बॉर्म लिया है कहीं पे इसे मॉम्रा करते हैं तो इसे हमने सेक लिया है बिल्कुल गड़म गड़म होना चाहिए आप देख सकते हैं इस अन्सारे इन गडेश में हम मॉम्रा को मिक्स करेंगे और अच्छे से फहेटेंगे जालमुरी का मतलभ है इसे अच्छे से बहुत चटपटा बनता है यह अब हम उपर से डालेंगे थोड़ा सा फ्रेस कटा हुआ धनिया पत्ता और फाइनल इंग्नेस निम्बू काड़स तो इसमें हम आधा निम्बू काड़स निचोड़ देंगे निम्बू के रस से ही तो यह चटपटी होती है यह डालना आप मत भूलिएगा अब फिर से हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम उपर से डालेंगे थोड़ा सा यह शेव यह शेव वही है जो मार्किट में आशानी से मिल जाता है बारीक वाला शेव है इसे डालके हम जा प्याज डाल देंगे और उसके बाद जो बचा हुआ सेव है उससे हम घार निशिंग कर देंगे कितना बढ़िया चटपटा अपना जाल मोड़ी तयार हुआ है आप देख सकते हैं तो इसे आपको और चटपटा बनाना है तो और इसमें थोड़ा सा मेच डाल दीजिए बा प्राइब कीजिए शेयर कीजिए कॉमेंट करना मत बूलिये वहनेवाद